तो जैसा कि आज है आपका 12 मई और 12 मई को आपका सेकंड शिफ्ट का SSC mts का जो एग्ज़ाम था आपका समाप्त हो गया है। तो आज की इस वीडियो में लोग देखेंगे 25 जीके जिसके प्रश्न जो कि आपके पूछे जाते हैं, साथ में अंग्रेजी के भी प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पीडीएफ दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर वहां से ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन पूछा गया था आपका भाखड़ा नांगल जो बांध है आपका किस नदी पर स्थित है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका जो राइट आंसर था फ्रेंड्स वो आपका क्या था, तो वो आपका सतलज नदी पर है। ठीक है, भाखड़ा नांगल जो बांध है एशिया का दूसरा सबसे बड़ा बांध है और पंजाब और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर स्थित है। ठीक है, तो याद कर लीजिएगा, ये भी फैक्ट्स है कि एशिया का दूसरा सबसे बड़ा बांध कौन है, तो आपका भाखड़ा नांगल बांध है। ठीक है, इसके अलावा ये सतलज नदी पर बना हुआ है। आज आपका सतलज नदी से दो क्वेश्चन था, एक तो आपका यही था, एक अभी हम लोग देखेंगे और क्या था ये देखेंगे। तो आप भारत का सबसे ऊंचा सीधा गुरुत्वाकर्षण बांध है। इसकी जो ऊंचाई की बात करेंगे हम लोग तो 260.26 मीटर है और यह एक सौ अड़सठ पॉइंट थ्री किलोमीटर तक चलता है। ठीक है, तो ये दोस्तों आपका पूछा गया था। अगला पूछा गया था रुक्मणी देवी अनुले को पद्म भूषण का अवार्ड है जो कि किस वर्ष दिया गया था, तो इनको जो है पद्म भूषण से आपका 1956 में, ठीक है, 1956 में दोस्तों इनको नवाजा गया था पद्म विभूषण से। रुक्मणी देवी अनुले की बात करेंगे तो भारतीय इतिहास में, ठीक है, पूरे भारतीय इतिहास में राज्यसभा की सदस्य के रूप में नामांकित होने वाली पहली महिला थी। ठीक है, जो भारतीय कला, भारतीय नृत्य कला भरतनाट्यम से जुड़ी हुई थी। तो ये भी कल प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि भरतनाट्यम से संबंधित जो व्यक्ति ए भरतनाट्यम से इनमें से कौन से व्यक्ति संबंधित हैं, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, तो वो दोस्तों आपका रुक्मणी देवी अनुले हो जाएगा। ठीक है, अगला है कि रुक्मणी देवी अनुले को उन्नीस सौ बावन में राज्यसभा के सदस्य के रूप में और 1965 में पुनः नामांकित किया गया था। और गूगल ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर 2017 के गूगल डूडल में भी उनको चित्रित किया था। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स, ये आपका 8 मार्च को मनाया जाता है। 2017 में इनको चित्रित करके सम्मानित किया था। ठीक है, तो आप देख सकते हैं प्रश्न जो कि दोस्तों अब आपका रिपीट हो रहा है, तो जिनका भी अभी एग्जाम बाकी है उनके लिए एक बेहतरीन पीडीएफ को तैयार किया गया है, जो कि अभी तक के कई शिफ्ट में पूछे गए 500 से अधिक प्रश्नों का पीडीएफ है विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। ठीक है, इसे आप प्राप्त कर सकते हैं मात्र बीस रुपये के न्यूनतम शुल्क पर। प्राप्त करने के लिए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर लीजिएगा, व्हाट्सएप नंबर नीचे दिया गया है। साथ ही साथ आपको एक लिंक प्रोवाइड कराया जाएगा और डेली बेसिस पर आपका जो पीडीएफ है आपको अपडेट होता रहेगा। तो मान के चलिए कि बीस रुपये में आपको पूरे एमटीएस एग्जाम का पीडीएफ विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ आपको मिलने वाला है। ठीक है, तो जिन लोगों का एग्जाम है आप ले लीजिए, रिवीजन के तौर पर आपके लिए बहुत ही जीके जीएस में सहायता देगा और ज़्यादा तो 50 से 60 जो प्रश्न है आपका इसी से देखने को मिल रहा है। ठीक है, एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था आपका, मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से संबंधित है, ठीक है। तो मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य की बात करेंगे तो ये तो बहुत ही लो क्वालिटी का प्रश्न आपसे पूछा गया था, जिसका राइट आंसर क्या था, केरल था, ठीक है। मोहिनीअट्टम या मोहिनीअट्टम दक्षिण पश्चिम भारत के केरल राज्य का एक अर्धशास्त्रीय नृत्य है। इसकी उत्पत्ति की बात करेंगे तो आपका सोलहवीं शताब्दी में माना जाता है। मोहिनी के रूप में विष्णु के पुनर्जन्म में महिलाओं के द्वारा हिंदू भगवान भगवान विष्णु की याद में नृत्य किया जाता है। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, इनमें से कौन सा शास्त्रीय नृत्य है आपका विष्णु भगवान से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर भी आपका मोहिनी अट्टम ही हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा सुनंदा नायर की बात करेंगे तो ये आपका मोहिनीअट्टम में मास्टर डिग्री हासिल करने वाली भारत की पहली महिला बनी थी। उन्होंने मुंबई विश्वविद्यालय से मोहिनीअट्टम में आंतरिक गीतात्मक नारीवाद में पीएचडी थीसिस पूरी किया था, ठीक है। इसके अलावा अगला जो क्वेश्चन आपका पूछा गया था वो पूछा गया था फ्रेंड्स कि what is the full form of E N S O, ठीक है। Full form of E N S O पूछा गया था, तो अल नीनो साउथर्न ऑसिलेशन, ठीक है। इसका क्या फुल फॉर्म हो जाएगा, अल नीनो साउथर्न ऑसिलेशन, यानी कि अल नीनो दक्षिणी दोलन का एक आवर्ती जलवायु पैटर्न है जिसमें मध्य और पूर्वी उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर में पानी के तापमान में परिवर्तन शामिल है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आप लोग कर लीजिएगा, अल नीनो साउथर्न ऑसिलेशंस। एक क्वेश्चन पूछा गया, एक कैलेंडर वर्ष में एक कैलेंडर वर्ष में आपका टी ट्वेंटी में एक हज़ार रन बनाने वाले आपके पहले खिलाड़ी कौन बने थे, ठीक है। तो आपका एक कैलेंडर ईयर में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक हज़ार रन पूरे करने वाले आपके भारतीय खिलाड़ी हैं सूर्य कुमार यादव, ठीक है। ये प्रश्न बहुत ही आपका इजी था, बहुत ही आपका करंट अफेयर्स का प्रश्न था जो कि बहुत चर्चित भी हुआ था कि एक हज़ार रन एक कैलेंडर वर्ष में बनाने वाले हमारे भारत के बल्लेबाज बने थे सूर्य कुमार यादव। सूर्य सूर्य कुमार यादव ने यह उपलब्धि जिम्बाब्वे के खिलाफ मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड, ठीक है, में हासिल किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़े दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत कोकिला या नाइटिंगेल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो सरोजनी नायडू इसका आपका राइट आंसर था। क्वेश्चन का लैंग्वेज जो भी हो अपना देख लीजिएगा, लेकिन सरोजनी नायडू का शायद उपनाम पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर क्या था, भारत कोकिला हो जाएगा या नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी आपके ऑप्शन में दिया गया होगा, ठीक है। यह उत्तर प्रदेश यह उत्तर प्रदेश के गवर्नर बनने वाली पहली महिला थी। इसके अलावा बात करेंगे तो इन्होंने 1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी के कानपुर अधिवेशन में प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी, ठीक है। तो देखिए प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष आपके राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में किसने बना था, तो सरोजिनी नायडू ने, कब, 1925 में, ठीक है, 1925 में बनी थी, इसको भी याद रख लीजिएगा। लेकिन प्रथम महिला की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका एनी बेसेंट थी, तो प्रथम महिला आपका कौन था, एनी बेसेंट था, और प्रथम भारतीय महिला था तो वो आपकी थी आपके सरोजनी नायडू, ठीक है। प्रथम आपका एनी बेसेंट थी और प्रथम भारतीय कौन थी, तो आपका ये थी।
अगला पूछा गया था लोथल जो शहर है आपके किस नदी के सहायक नदी पर, ठीक है, किस नदी के सहायक नदी पर स्थित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका भोगवा ऑप्शन में नहीं था, तो आपका राइट आंसर सतलज हो जाएगा, ठीक है। भोगवा जो नदी है आपका सतलज नदी की सहायक नदी है, ठीक है। तो लोथल कहाँ पर स्थित है? गुजरात का एक बंदरगाह शहर है जो कि भोगवा नदी के किनारे स्थित है, जो कि आपका साबरमती की सावर साबरमती नदी की उपनदी है, ठीक है। ये दुनिया में सबसे पहले ज्ञात बंदरगाह था जिसका उपयोग मुख्य रूप से सिंधु घाटी सभ्यता में व्यापार के लिए उद्देश्य से किया जाता था और लोथल आधुनिक गुजरात में अहमदाबाद जिले में स्थित है, ठीक है। लोथल की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका क्या है, तो संयुक्त हड़प्पा सभ्यता था, उस समय का ये पुरातात्विक स्थल है। उस समय भी आपका बंदरगाह हुआ करता था और आज भी यह दोस्तों आपका बंदरगाह का ही काम कर रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि किस मुगल सम्राट को बादशाह की उपाधि दी गई थी, तो बाबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाबर ने 1507 ईस्वी में बादशाह की उपाधि धारण की थी, जिसे अब तक किसी तैमूर शासक ने धारण नहीं किया था। कल पूछा गया था मुगल वंश का, मुगल का जो वंश था आपका किस वंश से संबंधित है, तो उसका तैमूर वंश से संबंधित आपका था। इसके अलावा बात करेंगे औरंगजेब का, तो आलमगीर की उपाधि किसने धारण किया था, तो यह आपका औरंगजेब ने किया था, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे अकबर का, तो अकबर जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाह गाजी की उपाधि पर गद्दी पर बैठा था। तो बादशाह गाजी पूछेगा तो अकबर, बादशाह पूछेगा तो बाबर, और आपका आलमगीर पूछेगा तो औरंगजेब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करेंगे तो देखिए हम्बल का अपोजिट पूछा गया था, बहुत सारे करे थे, एंटोनिम पूछा गया था, बहुत सारे करे थे, अपोजिट पूछा गया था। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा एंटोनोमिस था या अपोजिट था। तो हम्बल का अपोजिट हम लोग बता देते हैं, जैसे कि प्राउड हो जाएगा, नोवेल हो जाएगा, एक्सलेटेड हो जाएगा, रूड हो जाएगा, इंसोलेंट हो जाएगा, इलिवेंट हो जाएगा, एक्सलेट हो जाएगा। ये आपका हम्बल का अपोजिट वर्ड है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति है जो कि कौन करता है, तो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की बात करेंगे तो आपका भारत का राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राष्ट्रपति हो जाएगा। हालांकि आपका वो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीशों की परामर्श करता है, लेकिन नियुक्ति आपका राष्ट्रपति ही करता है। इसके अलावा वो पद पर कब तक बने रह सकते हैं, तो पैंसठ वर्ष की आयु तक वो पद पर बने रह सकते हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री की नियुक्ति की बात करेंगे तो कौन करता है, तो ये भी आपका राष्ट्रपति के द्वारा ही कर, किया जाता है। और अन्य पर अन्य मंत्रियों की जो नियुक्ति है प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था शीतकालीन ओलंपिक है जो कि कितने वर्षों के अंतराल पर होता है, तो शीतकालीन ओलंपिक आपका ये खेल आयोजन है जो कि प्रत्येक चार वर्षों में होता है, तो इसका राइट आंसर चार हो जाएगा। शीतकालीन ओलंपिक की बात करेंगे तो पहली बार आपका 1924 ईस्वी में सेमोनिक्स फ्रांस में आयोजित किया गया था। पहली बार कब किया गया था, तो 1924 में किया गया था।
2024 में शीतकालीन युवा ओलंपिक में खेलों का चौथा संस्करण दक्षिण कोरिया के गैंगवॉन में आयोजित किया जाएगा। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है, पूछा ही जाएगा कि 2024 का जो शीतकालीन ओलंपिक है वो दोस्तों आपका कहाँ पर होगा? तो दोस्तों वो आपका दक्षिण कोरिया के गैंगवॉन में आयोजित किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? आपका गैंगवॉन हो जाएगा। इसके अलावा 2022 का शीतकालीन ओलंपिक आपका कहाँ पर हुआ था? तो ये दोस्तों आपका बीजिंग चीन में आयोजित किया गया था, ठीक है। इसके अलावा आपका 2026 का शीतकालीन ओलंपिक की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका इटली में आयोजित होगा 2026 का शीतकालीन ओलंपिक, ठीक है। एक बार दोस्तों इसको देख लीजिएगा, शीतकालीन ओलंपिक वाला चार वर्ष था या आपका दो वर्ष था, थोड़ा सा कन्फ्यूजन में है आपका। मेरे ख्याल से इसका दो वर्ष हो जाएगा क्योंकि 2024 में भी आपका शीतकालीन ओलंपिक दक्षिण कोरिया में होना है और 2026 का भी शीतकालीन ओलंपिक आपका इटली में होना है, तो शायद आपका दो वर्ष हो जाएगा। और जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था वो दोस्तों आपका चार वर्षों के अंतराल पर होता है। अभी हाल ही में 2020 में आपका हुआ था टोक्यो में, ठीक है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि नारियल के तेल में कौन सा अम्ल होता है, ठीक है। तो नारियल के तेल में बात करेंगे फ्रेंड्स, तो ये आपका कौन सा अम्ल होता है? तो लॉरिक अम्ल होता है सैंतालीस परसेंट, ठीक है। नारियल के तेल में मौजूद वसा अम्ल की प्रमुख मात्रा लॉरिक अम्ल सैंतालीस परसेंट होता है। इसके अलावा अगला है कि रबर किससे प्राप्त करते हैं, या क्वेश्चन पूछा गया था आपका कि रबर के वलनीकरण में प्रयुक्त धातु कौन सा है, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था। तो रबर पहले हम लोग प्राप्त कहाँ से करते हैं? तो प्राकृतिक जो रबर है पेड़ और लताओं के रस से या रबर क्षीर से, लेटेक्स से बनता है, ठीक है। इसके अलावा वलनीकरण की बात करेंगे तो वलनीकरण देखिए प्राकृतिक जो रबर है काफ़ी मुलायम होता है, इसे कठोर बनाने के लिए कार्बन मिलाया जाता है। इसका प्रयोग ट्यूब, टायर आदि बनाने में भी किया जाता है। और जब प्राकृतिक रबर को सल्फर के साथ 3.5 प्रतिशत भाग के साथ गर्म किया जाता है तो इसका वलनीकरण कहा जा कहा जाता है। तो आपका वलनीकरण पूछा गया पूछेगा तो सल्फर का प्रयोग हम लोग करते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था ऐसी वस्तु जो स्थिर होती है और इसका प्रयोग उपभोक्ता के रूप में किया जाता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन में उपभोक्ता वस्तु, अस्थिर वस्तु, पूंजीगत वस्तु दिया गया था। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? टिकाऊ उपभोक्ता वस्तु कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम इन वस्तुओं को टिकाऊ उपभोक्ता वस्तु कहते हैं। अतः किसी अतः किसी अर्थव्यवस्था में एक दी हुई कलाविधि में उत्पादित सारी अंतिम वस्तुएं या सेवाएं पर यदि हम विचार करें तो या तो वह उपभोग की वस्तुएं टिकाऊ या गैर टिकाऊ के रूप में होता है, पूंजीगत वस्तु के रूप में। अगला पूछा गया था सबसे ज़्यादा ओलंपिक मेडल किसने जीता है, इसका भी पता नहीं लग पाया है। भारत का पूछा पूछा था या आपका ओवरऑल वर्ल्ड का पूछा था, ठीक है। अगर भारत का दोस्तों पूछा पूछा होगा तो आपका भारत का बताइएगा, अगर नहीं पूछा है तो आपको बता दें कि ओलंपिक इतिहास में आपका सबसे ज़्यादा ओलंपिक मेडल जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं माइकल फेल्प्स है, ठीक है।
माइकल फेल्प्स है जो कि आपका 28 ओलंपिक मेडल के साथ सबसे सफल पुरुष ओलंपियन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था गुरु पर्व है जो कि किसकी याद में मनाया जाता है? तो सिखों के पहले गुरु थे गुरु नानक देव जी, ठीक है, के जन्म को गुरु पर्व के रूप में मनाया जाता है। तो गुरु नानक देव जी अब किसका राइट आंसर हो जाएगा। गुरु नानक देव की बात करेंगे तो इन्होंने सिख धर्म की स्थापना किए थे। अगला क्वेश्चन पूछा गया था एनी बेसेंट ने किसकी स्थापना किया था? तो एनी बेसेंट ने देखिए आपका किसकी थियोसफिकल सोसाइटी की अध्यक्ष बनी थी, उसकी स्थापना नहीं की थी, लेकिन इसकी स्थापना की थी। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं पहली बार। उन्होंने 1916 में इंडियन होम रूल लीग की स्थापना की थी, ठीक है। तो इंडियन होम रूल अगर आपका होगा तो ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी, जैसा कि ऊपर के प्रश्न में हमको बताया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली प्रथम महिला थी। इसके अलावा एनी बेसेंट की बात करेंगे तो आपका राजनीतिक कार्यकर्ता, स्वतंत्रता सेनानी और महिला अधिकार समर्थक थे। इनका जन्म की बात करेंगे तो 1 अक्टूबर अठारह सौ सैंतालीस को आयरलैंड में हुआ था। इसके अलावा अठारह सौ नवासी में हेलेना ब्लावत्स्की से मिलने के बाद बेसेंट ने थियोसफी, थियोसोफिस्ट बन गई थी और वो थियोसोफिकल सोसाइटी की अध्यक्ष भी बनी थी। 1907 से 1933 तक इसकी प्रमुख रही थी। इसके अलावा अठारह सौ अंठानवे में उन्होंने सेंट्रल हिंदू स्कूल की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया, जिसे अंततः बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का नाम दिया गया। एक क्वेश्चन पूछा गया था डेफिनेशन का सिनोनिम्स क्या होगा, तो राइट आंसर आपका आंसर हो जाएगा एक्सप्लेनेशन हो जाएगा, इंटरप्रिटेशन हो जाएगा, रेटेंशनल हो जाएगा, सोल्यूशन हो जाएगा, ट्रांसलेशन हो जाएगा। ये आपका डेफिनेशन का सिनोनिम्स था। एक क्वेश्चन पूछा गया था आपका हवा को गर्म करने पर क्या होता है, तो हवा को जब हम गर्म करेंगे तो ये आपका विस्तृत हो जाता है और आपका हल्का हो जाता है, और ठंडा करने पर हवा आपका सिकुड़ जाता है और संघन हो जाता है और आपका डूब जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स आपका कि छठ पूजा है जो कि आपका कहाँ पर होता है, ठीक है। तो देखिए छठ पूजा की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका ऑप्शन में दिया गया था बिहार भी, ठीक है, बिहार, गुजरात, एमपी, राजस्थान दिया गया था। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बिहार हो जाएगा। छठ पूजा है जो कि दोस्तों कहाँ पर होता है, तो बिहार में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था रबड़ को मजबूत करने के लिए सल्फर का हम लोग जो रिएक्शन करवाते हैं तो उसका उसको क्या कहते हैं, तो हम ऊपर में भी आप लोग को बताए थे, इसको आपका वलनीकरण कहते हैं। सल्फर के साथ आपको 3.7% का रिएक्शन कराते हैं ताकि रबड़ को मजबूत किया जा सके। रबड़ ऐसा प्राकृतिक रूप से बहुत मुलायम होता है तो उसके रिएक्शन को आपका वलनीकरण कहते हैं। अगला पूछा गया था गारो जनजाति है जो कि कहाँ पाया जाता है, तो ये दोस्तों आपका बता दें आपका पूर्वोत्तर भारत में पाया जाता है, ठीक है, पूर्वोत्तर भारत में पाया जाता है। ऑप्शन में आपका क्या दिया गया था पता नहीं चल पाया है, जैसे आपका असम में पाया जाता है, मेघालय में पाया जाता है, नागालैंड में, त्रिपुरा में, बांग्लादेश के सभी क्षेत्रों में आपका जो ये क्या है आपका पाया जाता है गारो जनजाति। अगला क्वेश्चन पूछा गया था पादप कोशिका की जो विशेषता है आपका क्या है, तो देखिए पादप कोशिका की विशेषता में आपका एक ऑप्शन था इसमें कोशिका भित्ति होता है, जो कि बिल्कुल आपका राइट आंसर था। अगला पूछा गया था रत्ना सागर के रचयिता कौन है, तो रत्ना सागर के रचयिता आपके कौन है, तो कालिदास आपके रत्ना सागर के रचयिता हैं, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कालिदास हो जाएगा, ठीक है।
अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स आपका, वो पूछा गया था मौलिक कर्तव्य से, ठीक है, कि आपका जो मौलिक कर्तव्य है आपका इनमें से कौन सा है, ठीक है। तो इसमें एक, एक ऑप्शन था आपका देश की रक्षा करना, ठीक है, देश की रक्षा करना दोस्तों हमारा मौलिक कर्तव्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो वर्तमान में मौलिक कर्तव्य की बात करेंगे तो आपका ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, तो वो कौन कौन सा है उसको हम लोग एक बार देख लेते हैं एक नज़र में, ताकि आने वाले शिफ्टों के स्टूडेंट के लिए थोड़ा सा मदद हो सके, ठीक है। तो देखिए प्रथम जो मौलिक कर्तव्य है वह है आपका कि समस्त भारतीय नागरिक को संविधान का आदर और सम्मान करना है, साथ ही उसको सर्वमान मानकर उसका पालन करना होगा। इसके साथ ही तिरंगा और राष्ट्रगान का आदर सम्मान करना होगा। यह आपका पहला मौलिक कर्तव्य है। अगला है दोस्तों आपका मौलिक कर्तव्य वह है कि जिन गौरवपूर्ण व्यक्तियों के कार्य ने हमें आज़ादी दिलवाई है, ठीक है, जिन गौरवपूर्ण व्यक्तियों के लिए आज़ादी दिलवाई है, भारतीय सम्मान स्वतंत्रता संग्राम में अपना बलिदान दिया है, उनका भी आदर सम्मान करना, ये भी हमारा मौलिक कर्तव्य है। अगला है आपका कि राष्ट्र की एकता, अखंडता और संपूर्णता की रक्षा करना, उसका आदर करना, ये हमारा मौलिक कर्तव्य है। राष्ट्र की विचारधारा और राष्ट्र के आदर्शों का मूल्यों की रक्षा करना, ये भी मौलिक कर्तव्य है। इसके अलावा भारतीय संस्कृति का संरक्षण करना और उसको बढ़ावा देना, ये भी मौलिक कर्तव्य है। और प्रत्येक नागरिक नागरिक को एक समान आदर और सम्मान देना, उसको प्राप्त करने प्राप्त अधिकारों का सम्मान करना, ये भी आपका मौलिक कर्तव्य है। प्राकृतिक संपदा का संरक्षण करना और उसकी वृद्धि हेतु अनेकों प्रयत्न करना, ये भी आपका मौलिक कर्तव्य ही है। इसके अलावा वैज्ञानिक मापदंडों को अपनाना और राष्ट्र के विकास हेतु नवीन ज्ञान को उस क्षेत्र में वृद्धि करना, ये भी मौलिक कर्तव्य है। और आपका भारतीय सार्वजनिक संपत्ति की प्रत्येक परिस्थिति में रक्षा करना, उसे हानि न पहुंचाना, ये भी आपका मौलिक कर्तव्य है। और राष्ट्र के विकास हेतु सामाजिक कार्यों में अपना योगदान देना, ये भी मौलिक कर्तव्य है। और आपका लास्ट जो मौलिक कर्तव्य है वो है आपका कि प्रत्येक माता पिता का उत्तरदायित्व है कि वो अपने बच्चे को प्राथमिक निःशुल्क शिक्षा छः से चौदह वर्ष प्रदान करवाएं। ये भी दोस्तों आपका हमारा मौलिक कर्तव्य ही है, ठीक है। इसके अलावा मौलिक कर्तव्य की बात करेंगे तो जो आपका ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य आप देख रहे हैं, ये सबसे लास्ट में जोड़ा गया था भारतीय संविधान में। ये आपका छियासवां संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से जोड़ा गया था। बाकी ऊपर के दस मौलिक अधिकार हैं वो आपका बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से जोड़ा गया था। किस देश के संविधान से लिया गया है तो यूएसएसआर के संविधान से लिया गया था। और किस समिति के सिफारिश पर, तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर यह आपका भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। वर्तमान में ग्यारह हैं, शुरू में दस जोड़ा गया था, बाकी आपका ये है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कौन सी बेरोजगारी है जो कि आर्थिक व्यवस्था यानी कि इकोनॉमिक्स को आपका इफेक्ट नहीं करता है, तो इसका भी आंसर दोस्तों मिल नहीं पाया है। अगर आपको मिलेगा तो आप लोग ज़रूर उसको कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। लगभग बीस से बाईस प्रश्न हैं जो कि हमने आपको बता दिया है, तो और भी जो दो से तीन प्रश्न छूट गए होंगे उसको हम बाद में बता देंगे, पीडीएफ में आपको शामिल कर देंगे। पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक है जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आज हम वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन में कॉल पर क्लिक कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।